नहीं, धमकियां तो छोड़ो, अब धमकियां तो पुरानी बात होगी।
को लेकर धमकी।
जम्मू का एक पत्रकार का नाम नहीं था, कश्मीर के पत्रकार, दिल्ली के पत्रकार। आप मुझे बताइए, क्या जम्मू के पत्रकार कोई काम नहीं कर रहे, या फिर एलजी साहब को भी सिर्फ कश्मीर ही नज़र आता है कि फलाना फलाना दिन फलाने टाइम आप लोग जाइए, वैक्सीनेशन करवाइए, आपके लिए कैंप लगाया, लेकिन सिर्फ एक्रीडिटेड जर्नलिस्ट। आइए, कौन सी एक रिपोर्ट एक्रीडिटेड जर्नलिस्टों ने हॉस्पिटल में मॉर्चरी के बाहर खड़े होकर की? एक बीजेपी के कॉरपोरेटर वो आकर इस तरह की अभद्र भाषा का इस्तेमाल करते हैं एक पत्रकार के ख़िलाफ़, और आ, हम सभी पत्रकार उसके साथ खड़े हैं कि आ, हम जो पत्रकार हैं सोशल मीडिया के या पोर्टल्स के, उन्हीं की वजह से जो कॉरपोरेटर्स हैं आज कॉरपोरेटर बने हैं, जो हम लोगों ने लगातार आवाज़ उठाई है, क्योंकि कॉरपोरेटरों की न्यूज़ जो है ना नेशनल चैनल चलाता है और ना ही अखबारें चलाती हैं, वो चलाते हैं सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया। जब पावर का नशा चढ़ता है तो चाहे वो बीजेपी हो चाहे वो कांग्रेस हो, उनको लगता है कि हम पता नहीं क्या बन गए हैं। कुछ पॉलिटिशियन या सो कॉल्ड सोशल एक्टिविस्ट या फिर सो कॉल्ड आरटीआई एक्टिविस्ट जो घर में ही आरटीआई डाल के या सोशल एक्टिविस्ट ब्लैकमेलिंग का काम करते हैं, ये हम पत्रकार पत्रकारों को ना आ, कोई सर्टिफिकेट नहीं दे सकते।
सोशल एक्टिविस्ट
उसे क्या पता हम दिन रात क्या काम करते हैं।
क्या क्या कर दिन रात सर।
आए ना ज़रा, आए हमारे साथ चलें, मैं लेके चलता हूँ मॉर्चरी में जहाँ पर रोज़ाना की दस से बीस कोरोना की डेड बॉडीज़, वहाँ पर चक्कर खा के बेहोश नहीं होगे तो बताना।
जी जी।
बड़े बड़े हॉस्पिटलों में आप जाइए, पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये का बेड लिया जा रहा है, कहाँ से देगा गरीब आदमी? वो तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ही जाएगा ना, और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आप दे नहीं रहे बेड, तो वो कहाँ जाए, रोड पे मरे। और रियासी की जनता का मैं धन्यवाद करता हूँ, आप मेरे काम को सराहते हैं, इसी तरह से मुझे भी मेरे काम को भी सराहते रहें, राहुल जी के काम को भी सराहते रहें और इनका News Post Reasi को इसी तरह से प्यार देते रहें। राम राम तो चलता ही रहेगा जी, और बड़ा अच्छे शब्द हैं, मिठास भरे शब्द हैं।
हम्म। नमस्कार, आप लोग देख रहे हैं News Post Reasi और मेरे साथ जो शख्स इस समय मौजूद हैं, किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत तो है नहीं, डोगरा जर्नलिस्ट Ashish Kholi। बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से News Post Reasi में।
बड़ा बड़ा शुक्रिया शुक्रिया राहुल जी, और रियासी का भी शुक्रिया करूंगा। आपका News Post Reasi बहुत अच्छा चल रहा है इस पैंडमिक के टाइम पे, आप लोगों की आवाज़ उठा रहे हो, हॉस्पिटल्स के इशू उठा रहे हो, इसलिए मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ।
जी जी
इसी तरह से आप काम करते रहें।
जी आशीष जी, सबसे पहले तो जो सवाल सबके मन में इस समय चल रहा है वो पूछना चाहूँगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो है इस समय ग्राउंड पे वर्क आप कर रहे हो पूरे जे एंड के में, तो अभी भी जर्नलिस्ट जो हैं जितने भी हैं वो उनको फ्रंट लाइन वर्कर्स में डाला नहीं जा रहा है एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा, ना ही कि कोई वैक्सीन के बारे में जर्नलिस्ट के बारे में सोचा जा रहा है। सबसे ज़्यादा तो ग्राउंड पे आप काम कर रहे होते हो, कितना फील होता है कि हम्म।
देखिए राहुल, मैं तो इस चीज़ के ऊपर बड़ी बारी कहता हूँ, ये तो चलो हमारे पत्रकार भाई सभी बोलते हैं कि हमें फ्रंट लाइन वर्कर की श्रेणी में डालो, इस कैटेगरी में डालो। मैं तो पहले भी बोल चुका हूँ ये चीज़ कि हमेशा मांग के ही क्यों चीज़ ली जाए, है ना। हम मांगें हमें डालो जी फ्रंट लाइन, क्या क्या सरकार को दिखाई नहीं दे रहा?
क्या सरकार को दिख नहीं रहा? दिख रहा है तो अपने आप उनको पता होना चाहिए। जिस तरह उन्होंने डॉक्टर्स को किया, फ्रंटलाइन वर्कर्स, पुलिस को किया, सफाई कर्मचारी, तो उन्होंने बोला थोड़ी था, उन्होंने तो देखा ना। तो हम ये चीज़ मांगे क्यों, ये तो सरकार को पता होना चाहिए। लेकिन चलो, यहाँ पर बिना मांगे कुछ मिलता भी नहीं है। आ, बड़ी अच्छी बात है, सभी लोग कह रहे हैं और हाँ होना चाहिए। लेकिन आ, सबसे बड़ी बात है राहुल जी, ये तो चलो कोरोना का टाइम है, कोरोना काल है, लेकिन राहुल जी मुझे आप बताइए, पत्रकारों के साथ खड़ा कौन होता है? आप पूरा इतिहास देख लीजिए। हम पत्रकार, मैं बड़ी बार ये लाइन बोलता हूँ, हम पत्रकार सबके लिए हैं, लेकिन हमारे लिए कोई नहीं है। ये कभी भी आप देख लेना, हम एक एक व्यक्ति का इशू उठाते हैं, लेकिन कल को आप पर या मुझ पर कोई बात आएगी तो क्या वो लोग जिनका हमने इशू उठाया वो सारे हमारे लिए खड़े होंगे? तो जवाब है उनमें से कुछ दस परसेंट।
बिल्कुल।
तो वैसे ही हमें अपनी लड़ाई जो है इंडिपेंडेंटली लड़नी है, जो हम लड़ते हैं। मैं अभी देख रहा था, अभी मैंने एक हमारे एक मित्र पत्रकार हैं और बड़ा अच्छा काम करती हैं, उनको भी मैंने इंटरव्यू दिया। आ, हमारे यहाँ पर अभी बात चली कि भाई वैक्सीनेशन की, तो वैक्सीनेशन लगाई जाए पत्रकारों को। तो एक व्हाट्सएप ग्रुप है, उसके अंदर सीनियर ऑफिशियल्स भी हैं और हमारे पत्रकार भाई भी हैं, जितने सीनियर हैं सारे। और उन्होंने ये बात रखी तो सरकार ने फटाफट सुन लिया, हाँ बड़ी अच्छी बात है। सरकार ने ऑर्डर निकाल दिया कि फ़लाना फ़लाना दिन फ़लाने टाइम आप लोग जाइए, वैक्सीनेशन करवाइए, आपके लिए कैंप लगाया, लेकिन सिर्फ एग्रीडेटेड जर्नलिस्ट के लिए, सिर्फ एक्रीडेटेड जर्नलिस्ट जो हैं वो जाएंगे। मैं भी हूँ, लेकिन मैं नहीं गया। मैं इसलिए नहीं गया क्योंकि मेरे साथ मेरे बाकी जो भाई हैं, जो नॉन एक्रीडेटेड जर्नलिस्ट हैं, उनका क्या कसूर है? जबकि एक्रीडेटेड जर्नलिस्ट तो फील्ड में आते ही नहीं है। मुझे बताइए कौन सी एक रिपोर्ट एक्रीडेटेड जर्नलिस्टों ने हॉस्पिटल में मॉर्चरी के बाहर खड़े होके की? अभी तक तो नहीं की। वहाँ पे तो सारे हम लोग, चलो मैं भी हूँ एक्रीडेटेड, लेकिन हमारे सारे जो नए युवा लड़के लड़कियाँ, हमारे भाई बहन रोज़ाना पोर्टल के लिए काम कर रहे हैं, अखबारों के लिए काम कर रहे हैं, वो तो दिन रात वहाँ पर खड़े होते हैं। वो तो रोज़ाना कोरोना के पेशेंटों के साथ जो है वहाँ उनकी आवाज़ उठा रहे होते हैं। क्या उनका हक नहीं है उनको वैक्सीन देना? तो वहाँ पर ये मैसेज लिखा। तो अब आप खुद बताइए, जहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन आपस में ही हो तो वहाँ पर आप क्या कर सकते हो? लेकिन अगर यही चीज़ कश्मीर में होती तो कश्मीर में कभी ये नहीं होता कि यहाँ पर सिर्फ एक्रेडिटेड जर्नलिस्ट ही वैक्सीनेशन लगाएंगे। वहाँ पर होता कि सब लोग जाएंगे, जितने भी पत्रकार हैं, चाहे उसको एक दिन हुआ पत्रकारिता शुरू हुए करते हुए, चाहे उसको पचास साल हो गए हैं। ये एक यूनिटी है जो हमारे यहाँ पर नहीं है। अगर वो यूनिटी यहाँ पर बन जाए ना, तो हमें फ्रंटलाइन वर्कर भी अपने आप गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज़ करे। लेकिन चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। अभी कुछ दिन पहले हमारे एलजी साहब ने आ, कुछ लोगों को कुछ लोगों का नाम लेकर उनका धन्यवाद किया जो कोविड में काम कर रहे हैं। उनमें से हमारे जम्मू का एक पत्रकार नहीं था। मैं अपने लिए नहीं बोल रहा कि मेरा ही नाम लो, जम्मू का एक पत्रकार का नाम नहीं था।
जी जी।
कश्मीर के पत्रकार, दिल्ली के पत्रकार, आप मुझे बताइए क्या जम्मू के पत्रकार कोई काम नहीं कर रहे?
या फिर एलजी साहब को भी सिर्फ कश्मीर ही नज़र आता है?
बिल्कुल।
जम्मू के भी तो पत्रकार हैं जो दिन रात काम कर रहे हैं। जम्मू के इतने सारे समाज सेविक हैं जो हमारे साथ काम कर रहे हैं। रिजुल लड़का है, दिन रात यहाँ पर काम करता है, अ, होम डिलीवरी दे रहा है खाने की, इंजेक्शन्स की, अ, थर्मामीटर और, अ, जितनी चीज़ें होती हैं कोविड की जितनी भी प्रॉब्लम्स है पेशेंटों को।
इंजेक्शन की हम्म।
एक हमारा मित्र है साहिल करके, साहिल डोगरा, वो रोज़ शाम को हॉस्पिटल में तीन घंटे जाता है, कोविड के पेशेंटों को एम्बुलेंस में डालता है, एम्बुलेंस से उतारता है, अपने घर नहीं जा रहा, वो बाहर रह रहा है।
हम्म।
क्या इनको सम्मानित नहीं करना चाहिए?
बिल्कुल।
क्या ये लोग सम्मानित होने के काबिल नहीं हैं?
जी जी।
लेकिन कोई देखता ही नहीं, कोई सुनता ही नहीं, क्योंकि हम लोग जम्मू के हैं। इसीलिए मैंने तो अब ये चीज़ छोड़ ही दी है कि भाई हम किसी के आगे हाथ फैला के मांगेंगे। हम क्यों मांगेंगे?
हम्म।
हम अपना हक खुद लेंगे, एक ताकतवर आवाज़ बनकर, एक ताकतवर नरेटिव खड़ा करके जम्मू से।
जी जी।
और मेरे को आप लोगों की भी सहायता की ज़रूरत है, जो डिस्ट्रिक्ट में हमारे अलग-अलग पत्रकार काम कर रहे हैं, चाहे रियासी हो, चाहे कटरा हो, चाहे कठुआ हो, चाहे सांबा हो, चाहे नवा शहर हो, चाहे आरएसपुरा हो, चाहे, अ, अरनिया हो, चाहे बिलावर हो, चाहे बनी हो, चाहे बसोली हो, मेरे को सभी का साथ चाहिए।
बिल्कुल।
तभी हम जम्मू प्रोविंस के जो दस डिस्ट्रिक्ट है ना, वो ये बताएंगे कि जम्मू प्रोविंस ढाई डिस्ट्रिक्ट नहीं है, वो दस डिस्ट्रिक्ट हैं।
दस
और दस डिस्ट्रिक्ट के अंदर ऐसे ऐसे पत्रकार हैं जो जम्मू को कभी झुकने नहीं देंगे।
जी जी। एक चीज़ और जानना चाहूँगा, कितने सारे पत्रकार पोर्टल जो बनाए हैं, कितने सारे तो ऐसे हैं जो विदाउट किसी सैलरी के भी काम कर रहे होंगे, पब्लिक के लिए काम कर रहे हैं, अपना करियर भी बनाने के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन फिर बात वही आ जाती है, कई बार लोगों द्वारा बर्ताव भी, चाहे वो कोई किसी भी पार्टी से ताल्लुकात रखता हो, चाहे कोई आम इंसान भी हो, कई बार उनसे बस हाँ जी।
मेरे को पता चल, मुझे पता है कि आप, आप किस इंसिडेंट की बात कर रहे हो। हमारे जम्मू के एक, हाँ, हमारा एक अच्छा पत्रकार भाई है वरुण, और उसके ऊपर इस तरह से मैं तो कहूँगा ये तो पत्रकारिता के ऊपर हमला है।
वरुण शर्मा द पब्लिश का भी हुआ जो कल भी आप बता रहे थे।
एक बीजेपी के कॉरपोरेटर वो आकर इस तरह की अभद्र भाषा का इस्तेमाल करते हैं एक पत्रकार के ख़िलाफ़, और अ, हम सभी पत्रकार उनके साथ खड़े हैं, उनके चैनल के साथ खड़े हैं।
बिल्कुल।
उन्होंने एक कंप्लेंट भी फाइल की और मैं चाहूँगा कि उसके ऊपर कार्रवाई भी होनी चाहिए।
उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि फेसबुक के जो पत्रकार हैं ये ऐसे ही होते हैं, वो कहाँ तक सही है?
लेकिन बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो उन्होंने कुछ कहा उसमें पहले मैं उनको ये, ये चीज़ दुरुस्त करा दूं कि अ, हम जो पत्रकार हैं सोशल मीडिया के या पोर्टल्स के, उन्हीं की वजह से ये जो कॉरपोरेटर्स हैं आज कॉरपोरेटर बने हैं, जो हम लोगों ने लगातार आवाज़ उठाई है, क्योंकि कॉरपोरेटरों की न्यूज़ जो है ना नेशनल चैनल चलाता है और ना ही अखबारें चलाती हैं, वो चलाते हैं सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया।
बिल्कुल।
इसीलिए उनको ये चीज़ भूलनी नहीं चाहिए। हाँ, पावर का नशा ही कुछ ऐसा है राहुल जी, जब पावर का नशा चढ़ता है तो चाहे वो बीजेपी हो चाहे वो कांग्रेस हो, उनको लगता है कि हम पता नहीं क्या बन गए हैं। लेकिन अ, हम अपने पत्रकार भाई के साथ हैं और मैं तो कहूँगा कि उनको भी इस चीज़ में अकेले होने की कोई बात नहीं है, हम उनके साथ खड़े हैं। और ये कुछ पॉलिटिशियन या सो कॉल्ड सोशल एक्टिविस्ट या फिर सो कॉल्ड आरटीआई एक्टिविस्ट जो घर में ही आरटीआई डाल के या सोशल एक्टिविस्ट ब्लैकमेलिंग का काम करते हैं, ये हम पत्रकार, पत्रकारों को ना कोई सर्टिफिकेट नहीं दे सकते।
सोशल एक्टिविस्ट सर्टिफिकेट नहीं देते बिल्कुल।
क्योंकि मैंने आपके आपके इंटरव्यू में लास्ट टाइम भी कहा था, जो कोई पत्रकार की को कोई भी गोदी पत्रकार कहता है, उसको तो पत्रकारों को मिलकर दस जूते लगाने चाहिए कि भाई तू कौन होता है हम पत्रकार जगत में, हम पत्रकारों को बोलने का।
हम्म। बिल्कुल।
हाँ, लेकिन अगर कोई पत्रकार ही ऐसी बात करता है तो फिर वो पत्रकार नहीं है।
पत्रकार ही बोलता है। बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि कभी आपने देखा है एक डॉक्टर दूसरे डॉक्टर के बारे में ऐसे बोलता है, कभी नहीं बोलता।
हम्म कभी नहीं बोलता।
कभी एक वकील दूसरे वकील के बारे में बोलता है, कभी नहीं। एक इंजीनियर कभी नहीं बोलता। हाँ, अगर कोई ना समझ नो सिखिया पत्रकार किसी पत्रकार के बारे में ऐसी बात बोलता है तो फिर वो पत्रकार ही नहीं है। मैं तो उसको पत्रकार समझता ही नहीं हूँ, जो अपने जगत की ही इज्जत नहीं कर सकता, अपनी जगत, अपने, अपना जो एक प्रोफेशन है उसकी रिस्पेक्ट नहीं कर सकता, तो वो उस प्रोफेशन के काबिल ही नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी।
हाँ, लेकिन अगर कोई आम आदमी किसी भी पत्रकार को गोदी पत्रकार कहता है तो मैं तो कहता हूँ पत्रकारों को मिलकर दस जूते मारने चाहिए ऐसे बंदे को, जो बंदा अपना काम छोड़कर, जिसे घर पे लोग नहीं पूछते और पत्रकारों को चला है ज्ञान बांटने, उसे क्या पता हम दिन रात क्या काम करते हैं।
बिल्कुल। पूछते हैं। ज्ञान क्या क्या कर दिन रात जी जी।
आए ना ज़रा, आए हमारे साथ चलें, मैं लेके चलता हूँ मॉर्चरी में जहाँ पर रोज़ाना की दस से बीस कोरोना की डेड बॉडीज़, वहाँ पर चक्कर खा के बेहोश नहीं होगे तो बताना। लेकिन हम भी हैं ना, अपने परिवार आ, को भी बार बार परिवार भी कहता है कि आप क्यों जाते हैं, लेकिन हमें लोगों की बात करनी है। जहाँ से मैंने ये वेंटिलेटर्स की वीडियो लाई, आपको क्या लगता है कि वो ऐसे ही वेंटिलेटर पड़े थे जो हमने वीडियो लाई, जहाँ से हमने स्टिंग ऑपरेशन किया वहाँ से हमें पता है कैसे लाई हमने वीडियो, लेकिन वो क्यों लाई?
बिल्कुल।
क्योंकि हमें लोगों की जान बचानी है और लोग आज वेंटिलेटर्स के बिना तड़प तड़प के मर रहे हैं और हम नहीं देख सकते। शायद एडमिनिस्ट्रेशन देख सकती होगी, जिनको अभी तक परवाह ही नहीं है। पिछले सात दिनों के अंदर यहाँ पर तीन सौ लोगों की मौतें हो गई।
हो गई।
अगर कोई और शहर होता, कोई और देश होता, तो अभी तक जो एडमिनिस्ट्रेशन इस डिपार्टमेंट के साथ जुड़ी हुई है वो अपने आप मॉरल ग्राउंड के ऊपर रिज़ाइन देते। लेकिन शर्म की बात है, हमारे वो एडमिनिस्ट्रेशन के लोग जिनको कोई परवाह ही नहीं हो रही, लोगों के 40-40 लोग मर रहे हैं।
हम्म।
एक छोटी सी दस डिस्ट्रिक्ट के प्रोविंस के अंदर 40 लोगों का मर जाना, हर परिवार से एक लाश निकल रही है, किसी को कोई परवाह ही नहीं है।
मर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल।
बड़े बड़े हॉस्पिटलों में आप जाइए, पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये का बेड लिया जा रहा है, कहाँ से देगा गरीब आदमी? वो तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ही जाएगा ना, और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आप दे नहीं रहे बेड, तो वो कहाँ जाए?
हम्म रोड
रोड पे मरे।
आप हम्म।
अगर हम मीडिया कर्मी आवाज़ नहीं उठाएंगे तो कौन उठाएगा?
जी जी जी।
हाँ, यहाँ पर कुछ ऐसे प्राइवेट मीडिया जो सरकारी मीडिया का रोल कर रहे हैं, जिनको रोज़ एलजी साहब के ऑफिस से लगातार उनके वीडियोस को ट्वीट भी किया जाता है, उनकी अच्छी अच्छी चीज़ों को ट्वीट भी किया जाता है।
ट्वीट किया
कभी ये भी दिखाएं कि जो जम्मू में लोगों को नहीं मिल रहा उसे भी ट्वीट करें, वो भी दिखाएं।
जी जी।
उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर अच्छा है, अच्छे को एक्सेप्ट कर सकते हैं तो बुरे को भी एक्सेप्ट करना चाहिए।
बिल्कुल। आपकी बात कर लेते हैं, पर्सनली Ashish Kholi की बात करूंगा अब मैं। आप ग्राउंड पे निकलते हो रोज़ रात को, लाइव आप डोगरी में बुलेटिन भी दे रहे होते हो, यहीं से इसी पार्क से मेरे को लगता है आप डोगरी बुलेटिन जब दे रहे होते हो, बड़े आप आराम से जो है वो एलजी साहब तक आवाज़ पहुंचाने की कोशिश कर रहे थे। कल भी आपने जो है वो लाइव दिखा रहे थे आप, मैं देख रहा था, आप वैक्सीन बुक नहीं हो रही थी, स्लॉट्स।
वैक्सीन बुक नहीं हो रही थी, बुक ही नहीं हो रही।
कितना मुश्किल होता है आपके लिए बख्शी नगर जीएमसी, आप वहीं पे रहते हो मैक्सिमम टाइम वहाँ पे, फिर घर आना, इसीलिए बात होती है ना फ्रंट लाइन की।
देखिए देखिए राहुल जी, अ, अभी तक मैंने भी वैक्सीन नहीं लगवाई है क्योंकि स्लॉट ही नहीं बुक हो रहा है।
हम्म, स्लॉट नहीं बुक हो
और मुझे ऐसा लगता है कि अ, हम जो पत्रकार लोग हैं ना, हमारी जो ईमानदारी है ना, वो हमारे भगवान शिव शंकर बाबे वाली माता देख रही है। इसलिए जो हमारी पत्रकारिता है ना, उसकी वजह से ही हमारे आगे पीछे एक शील्ड रहती है, जिससे हमें ये कोरोना वायरस जैसा जो दानव है, राक्षस है, वो हम पे अटैक नहीं कर पाता।
रहा।
इसके लिए मैं धन्यवाद करूंगा हमारी बाबे वाली माता जी को, जो हमारे ऊपर आशीर्वाद बनाए रखे हुई है।
हम्म,
हम लगातार आवाज़ इसलिए उठाते हैं ताकि लोगों का विश्वास हम पे बना रहे। मैं आज सुबह भी अपने लाइव वीडियो में कह रहा था कि Ashish Kholi डोगरा पत्रकार आपका पत्रकार है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस मुझे कांटेक्ट करना है, बस एक विश्वास जताना है अपना, और मैं उस विश्वास को कभी टूटने नहीं दूंगा।
बिल्कुल।
ये मेरा एक, मैंने एक प्रण लिया हुआ है। इसीलिए मैं पत्रकारिता के साथ साथ कुछ ऐसे काम भी करता हूँ जो ज़रूरी नहीं है हर चीज़ बतानी चाहिए, लेकिन कभी-कभी बतानी इसलिए पड़ती है कि शायद मुझे देख के दो लोग और बाहर निकलें और लोगों की हेल्प करें। जिसलिए मैंने अपना नंबर भी सोशल मीडिया पे डाला है। किसी भी कोरोना के पेशेंट में, पेशेंट की वज-, पेशेंट जो हैं उनके घर में कई ऐसे परिवार हैं जिनके सारा परिवार ही कोरोना से पॉजिटिव हो गया, उनके घर में कोई खाना नहीं बना सकता, वो मुझे कॉन्टैक्ट करें, मैं उन तक खाना पहुंचाऊंगा। ऐसे परिवार हैं जिनके बच्चे बाहर सेटल हो चुके हैं और उनके माँ-बाप यहाँ अकेले हैं और वो कोरोना वायरस के ग्रस्त हो चुके हैं, उनके घर हम खाना पहुंचाएंगे। हमारे श-, जो शहीद परिवार, जिनके घरों के, अ, बच्चों ने शही-, शहादत दी है, उनके घरों तक मैं खाना पहुंचाऊंगा। और स्पेशली मेरे सेना के जवान जो जम्मू कश्मीर से बाहर पोस्टेड हैं, हमारे सीआरपीएफ के, आईटीबीपी के और पैरामिलिट्री के जितने भी हैं सिक्योरिटी पर्सोनल जो जम्मू कश्मीर से बाहर पोस्टेड हैं और जहां पे उनके घर वालों को खाना नहीं मिल पा रहा कोरोना के कारण, मैं उनके घर पहुंच के खाना पहुंचाऊंगा।
हर सिक्योरिटी पर्सन
इसलिए हम कोशिश करते हैं कि अपनी तरफ से जितना हो सके पत्रकारिता के साथ साथ लोगों की मदद हो। इसलिए मैंने अपना नंबर भी दिया हुआ है, किसी को भी मेरी ज़रूरत पड़े वो मुझे कभी भी कांटेक्ट कर सकता है।
लोगों
मैं कोशिश करूंगा उनकी पूरी हेल्प करने की। रात को कल 2 बजे भी एक कॉल आया था, ब्लड चाहिए था, हमने रात को 2 बजे ब्लड, ब्लड का इंतज़ाम किया। पिछले कल हमारा एक दोस्त है राहुल पंडिता, उनको एंबुलेंस चाहिए थी किसी के लिए, उनके लिए एंबुलेंस का बंदोबस्त किया। तो ये काम हम सबको मिल के करने हैं।
करना बिल्कुल।
इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये टाइम जो है ना लोगों की मदद करने का है। सोशल मीडिया के ऊपर अभी भी कुछ ऐसे परेशान जीवी हैं जो अभी भी नेगेटिविटी फैला रहे हैं।
बिल्कुल।
मैं उनसे भी आग्रह करूँगा कुछ देर के लिए अपनी जो अंदर की एक फ्रस्ट्रेशन है उसको दबा के रखें और लोगों में पॉजिटिविटी फैलाएं, ताकि जो कोरोना से लोग ग्रस्त हैं, आपको मोबाइल में पढ़ रहे हैं, उनका दिल थोड़ा ना हो जाए, उनका दिल और बड़ा हो जाए, उनका दिल इतना बड़ा हो जाए कि वो कोरोना से लड़ पाएँ।
बड़ा हो जाए। हम्म।
क्योंकि अगर आप नेगेटिविटी फैलाते रहेंगे तो लोग इस चीज़ से डरते रहेंगे, घबराते रहेंगे। तो ये समय ऐसा नहीं है। अगर वो परेशान जीवी अभी भी ठीक नहीं होते तो मैं लोगों से आग्रह करूंगा कि उन परेशान जीवियों को कुछ देर के लिए अपने से अनफ्रेंड कर दें या ब्लॉक कर दें। जब हालात ठीक हो जाएंगे फिर उनको अनब्लॉक कर देना, तब तक शायद उनका मा-, मानसिक संतुलन भी ठीक हो जाए, क्योंकि उनका भी ख्याल करना।
जी, जी। एक, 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 एक आखिरी सवाल मैं पूछना चाहूँगा। Ashish Kholi जी, इतनी खबरें जो लगाते हैं, मतलब कहीं ना कहीं वो किसी ना किसी को हर्ट भी कर रही होती है, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन के खिलाफ होगी तो एडमिनिस्ट्रेशन उस चीज़ से हर्ट हो रहा था। कभी किसी की कॉल, कॉल आई, किसी की कोई ऐसी वैसी धमकियाँ वाली आते हैं Ashish Kholi की धमकी?
हाँ, बिल्कुल नहीं, धमकियाँ तो छोड़ो, अब धमकियाँ तो पुरानी बात हो गई। आजकल तो अच्छी कॉल्स ये आती हैं एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, आप जो जो मुद्दे उठा रहे हैं बड़े अच्छे मुद्दे उठा रहे हैं, हम एडमिनिस्ट्रेशन में ये बात कर नहीं सकते, लेकिन आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
बिल्कुल, बहुत अच्छे काम कर रहे हैं।
और इसी तरह से एडमिनिस्ट्रेशन की जो बातें सही नहीं चल रही हैं उनको उजागर करते रहें ताकि लोगों का काम हो। और इस समय जो मेरे को कल मेरे को मेरी आंखों में भी आंसू आ गए, कल एक 80 साल के व्यक्ति ने मुझे फ़ोन किया रजौरी से, और उसने मुझे ये कहा कि अ, बेटा मैं बड़ा खुश हुआ, आपने एक बात जो वेंटिलेटर्स की सामने लाई है, जो गरीब लोगों को वेंटिलेटर नहीं मिल पा रहे, अमीर लोग तो चलो नारायणा हॉस्पिटल में चले जाते हैं या बत्रा हॉस्पिटल में चले जाते हैं, गरीब आदमी कहाँ जाएगा, गरीब आदमी पच्चीस हज़ार रुपये का बेड नहीं ले सकता।
पच्चीस हज़ार नहीं लेगा,
जो ये मैंने बात बोली तो वो कहने लगे कि आज तक मैंने कभी किसी भी पत्रकार को फ़ोन नहीं किया, आप बड़े यंग हैं, मेरी अस्सी साल उम्र है, लेकिन आपकी ये बात सुन के मेरी आंखों में आंसू आ गए। और उन्होंने मुझे ये शब्द कहे कि अल्लाह अल्लाह आप पर हमेशा अपना आशीर्वाद बना के रखे।
यही हमारा प्राइस है।
और मेरे लिए ये शब्द बड़े बड़े मतलब आप कहें ये गोल्डन वर्ड्स हैं मेरे लिए।
बिल्कुल
जहाँ पर कुछ लोग कहते हैं कि मैं किसी धर्म के ख़िलाफ़ चलता हूँ, तो मैं ये कहता हूँ कि वो उनके दिमाग की उपज है, जबकि सभी धर्म के लोग मुझे प्यार करते हैं।
बिल्कुल। हम्म
हाँ, कुछ ऐसे लोग होते हैं रेडिकल सोच के कि उनकी आप सोच चेंज नहीं कर सकते, उनके दिमाग में ही कुछ ऐसा भर गया होता है।
हम्म जब से आपने राम राम बोलना शुरू किया तब से हो गया वो।
तो राम राम तो चलता ही रहेगा जी, और बड़ा अच्छे शब्द हैं, मिठास भरे शब्द हैं।
हम्म। बहुत अच्छे है, बिल्कुल बिल्कुल।
और मुझे लगता है कि अगर जो कोरोना से ग्रस्त लोग हैं वो भी दिन में दस बार राम राम जी का जाप करें तो उनका आधा कोरोना तो ऐसे ही ख़त्म हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
बाकी इस बात पे भी कई लोगों को आपत्ति होगी, लेकिन वो आपत्ति उनकी आपत्ति बनी रहे, मैं उसमें कुछ नहीं कर सकता हूँ।
हाँ, Ashish Kholi अपना काम करते रहेंगे।
लेकिन बिल्कुल सही आपने कहा और राम राम कहना मैंने पहले भी कहा है, मैं हिंदू हूँ, मुझे इस बात पे गर्व है। कई लोग कहते हैं कि पत्रकार पहले हैं, धर्म धर्म बाद में आता है। मैं तो कहता हूँ मेरा धर्म पहले आता है, मेरी पत्रकारिता बाद में आती है। क्योंकि मैं इस चीज़ को कभी नहीं भूल सकता कि मैं एक हिंदू हिंदू धर्म में पैदा हुआ हूँ और इस चीज़ का मुझे बड़ा गर्व है कि मैं एक, एक हिंदू सनातनी धर्म में पैदा हुआ हूँ। पत्रकारिता अपनी जगह है, मेरा धर्म मेरी जगह है। ना मैं धर्म किसी के ख़िलाफ़ बोलता हूँ और ना मैं अपने धर्म के ख़िलाफ़ सुनता हूँ। इसलिए सबसे भी ये अपील है कि आपसी भाईचारा बनाए बनाए रखना चाहिए और कभी किसी के धर्म का उपहास ना बनाएं। कुछ फ्रस्ट्रेटेड कॉमेडियन, फिल्म एक्टर्स या आ, कुछ आजकल तो बड़े सारे कई सारे ऐसे हैं जिनको जिनको तो खाली काम डांस वगैरह करने का है, लेकिन बड़ी बड़ी बातें जो है धर्म के ऊपर देते रहते हैं और उनको सिर्फ दिखता भी सिर्फ एकमात्र हिंदू धर्म ही है। तो मैं उनसे भी आग्रह करूंगा कि किसी भी धर्म का उपहास ना मनाएं, क्योंकि अगर आप धर्म का उपहास बनाते हैं तो आप हर एक धर्म की रिस्पेक्ट नहीं करते हैं।
बिल्कुल।
सभी धर्मों का आप आदर, आदर करें, सम्मान करें और सभी धर्म एक साथ होके चलेंगे तभी हमारा भारत देश जो है एक आ, सबसे बड़ा शक्तिशाली देश बनेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं चाहूँगा कि आप रियासी से हर खबर को उजागर करें, खास करके अभी फोकस करें स्वास्थ्य के ऊपर। मैंने भी अपनी, आप देख रहे होंगे, मैंने मैक्सिमम खबरें छोड़ दी हैं, सिर्फ और सिर्फ लोगों का लोगों का ध्यान रखना है, लोगों की सेहत का ध्यान रखना है। अगर आपको मेरे लिए कुछ पड़े, मदद की ज़रूरत पड़े तो मैं रियासी में भी आकर आप लोगों की जो न्यूज़ को और और सर्कुलेट कर सकता हूँ। और रियासी की जनता का मैं धन्यवाद करता हूँ, आप मेरे काम को सराहते हैं, इसी तरह से मुझे भी मेरे काम को भी सराहते रहें, राहुल जी के काम को भी सराहते रहें और इनका News Post Reasi को इसी तरह से प्यार देते रहें।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। तो Ashish Kholi डोगरा पत्रकार हमारे साथ बातचीत कर रहे थे। चौथा इंटरव्यू है ये हमारे चैनल पर। देखते रहें News Post Reasi. Rahul Kapoor, cameraman Aman Sharma के साथ News Post Reasi के लिए जय हिंद, धन्यवाद।